फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे आलू की एकदम नई रेसिपी जो देखते ही आपका मन खुश हो जाएगा और भाई देखते ही आप फटाफट से इसे बनाने पे अपने आप को रोक नहीं पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, देरी न करके फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. तो दोस्तों बनाते हैं एकदम यमी यमी टेस्टी टेस्टी आलू की एकदम नई रेसिपी। सो फ्रेंड्स, आलू की नई रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दस बारह ले लिए छोटे छोटे आलू। तो गाइज़ आपको आलू का साइज़ एक सा, एक जैसा ही रखना है। और फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे आलू को छील लिया है और इसको ना दो तीन बार पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आलू को साइड में कर लेते हैं। अब हम कर लेते हैं अपनी दूसरी तैयारी। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने टमाटर काट लिए थे दो बड़े साइज़ के और गाइज़ एक प्याज मैंने लंबे साइज़ में कट कर रखी है। और यहाँ पे मैंने एक इंच करके ना अदरक ले लिया था और पाँच छः हमने लहसुन की कलियाँ ले ली थी, उसको ना अच्छे से कद्दूकस में ग्रेट कर लिया था। तीन हरी मिर्ची ले ली है और गाइस मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हरा धनिया की पत्तियाँ कट कर ली हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हमने सारी चीज़ें कट करके तैयार कर ली हैं। तो फटाफट से इसको साइड में कर लेते हैं। फिर से हम ले लेंगे अब आलू। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे फिर से हमने आलू ले लिए और आलू हमने बिल्कुल अच्छे से ड्राई कर लिए हैं, इनमें बिल्कुल भी नमी नहीं है। अब यहाँ पे आधा चम्मच डाल देंगे नमक। नमक डालने के बाद गाइज यहाँ पे हम डाल देंगे लाल मिर्ची। तो लाल मिर्ची मैंने ये साबित वाली है, इनको फ्राई कर लिया था, फिर इसको ना हाथों से मैश करके तब डाला है एक चम्मच। तो फ्रेंड्स इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब यहाँ पे हरा धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे। तो हरे धनिया की पत्तियाँ डालने से क्या होता है, देखने में भी अच्छी लगती है, खाने में भी टेस्ट बढ़ जाता है। एक बड़ा चम्मच हम यहाँ पे डाल देंगे कुकिंग ऑयल और डालने के बाद गाइस इसको ना अच्छे से हम मिला लेंगे। कुकिंग ऑयल इसलिए डाला है ताकि ये लाल मिर्ची और हरा धनिया ना और नमक इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए आलू में। तो चलिए दोस्तों, इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स आप भी इस तरीके से बनाकर खाएंगे ना तो सच बता रही हूँ गाइस, आपका मन तो मन दिल भी खुश हो जाएगा। सच में गाइस एक बार ट्राई ज़रूर करना और जब भी ये रेसिपी देखेंगे ना तो आप अपने आप को रोक नहीं पाएंगे इसे बनाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, ये अच्छे से आलू में कोट हो चुकी हैं सारी चीज़ें। तो अब हम इसको करेंगे फ्राई। तो उसके लिए चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स, गैस पे कढ़ाई रख दी है, फ्लेम को ऑन कर दिया था और यहाँ पे हमने पहले से ही सरसों का तेल डाल दिया और इसको अच्छे से हमने तेल को पका लिया था। चलिए दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, सारे आलू इसमें डाल देंगे इस तरीके से। और गाइस डालने के बाद ना स्पैचुला ले लेंगे, इसको ना अच्छे से सेट कर देंगे। ये देखिए, तो अब हम क्या करेंगे, इसको ना अच्छे से आलू को फ्राई होने देंगे लो टू मीडियम पे। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं नीचे से अच्छे से हमारे आलू फ्राई हो चुके हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, स्पैचुला से ना इस तरीके से पलट दूंगी थोड़ा एक एक करके। ये देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड्स ये क्या, इससे क्या होगा ना कि अच्छे से हमारे आलू गलेंगे। ये देखिए, तो मैंने लगभग सारे ही आलू अच्छे से पलट दिए हैं। तो अब गाइस इसको नीचे से भी अच्छे से सिकने देते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही परफेक्ट तरीके से हमारे आलू फ्राई हुए हैं। ये देखिए कलर आप देखिए गाइस कितना परफेक्ट तरीके से आ चुका है। और मैं फिर से इनको उलट पलट करके फ्राई कर रही हूँ। तो चलिए दोस्तों, आलू हमारे हो चुके हैं फ्राई।
तो मैं तेल निचोड़ते हुए इनको निकाल लूँगी, ये देखिए। तो गाइज़ आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा गाइज़, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमारे आलू फ्राई हो चुके हैं, कलर आप देखिए बहुत ही प्यारा आ चुका है। तो चलिए दोस्तों अब हम इसकी रेसिपी बनाएंगे। उसके लिए हम क्या करेंगे, तो हमने कढ़ाई में से तेल निकाल दिया था क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा था। तो यहाँ पे हमने एक पिंच करके डाल दिए हींग और आधी चम्मच जीरा डाला है, आधी चम्मच हमने डाल दिए सरसों के दाने, अच्छे से फ्राई कर लिए इनको। अब गाइज़ यहाँ पे हम डाल देंगे प्याज और प्याज डालने के बाद गाइज़ इसको ना अच्छे से प्याज को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, तो चलिए दोस्तों पहले मैं इसको अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ प्याज को। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं प्याज हमारी बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो इसी बीच में हम डाल देंगे अदरक और लहसुन जो हमने ग्रेट किया हुआ था वही डाल देंगे। डालने के बाद गाइस इसको इस तरीके से मिला के और इसको ना अच्छे से हम भुनने देंगे अदरक को और लहसुन को। प्याज के साथ अदरक लहसुन भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो यहाँ पे हम डाल देंगे टमाटर और टमाटर डालने के बाद गाइस इसको ना अच्छे से मिला लेंगे पहले। ये देखिए दोस्तों बहुत ही अच्छे से ये मिल चुका है, आप देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पे हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मसाले में हम डालेंगे आधी चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर और दो चम्मच करके डालेंगे यहाँ पे हम धनिया पाउडर। और धनिया पाउडर डल चुका है तो यहाँ पे एक चम्मच डाल देंगे हम भर के लाल मिर्ची पाउडर और स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। तो नमक आप ध्यान से डालना क्योंकि हमने फ्राई में आलू फ्राई करे थे तब भी हमने नमक डाला था। एक चम्मच डाल देंगे भर के किचन किंग मसाला। तो गाइस इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट बढ़ के आता है। अच्छे से सारे मसाले मिला लेंगे। ये देखिए दोस्तों, तो चलिए दोस्तों अब क्या करेंगे, फटाफट से इनको अच्छे से मसाले को और टमाटर को अच्छे से हम भुनने देते हैं। सो फ्रेंड्स मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। तो अब यहाँ पे हम चार से पाँच चम्मच डाल देंगे दही। दही मैंने यहाँ पे फेंट के डाला है, तो आप भी इस तरीके से डालिएगा गाइस। तो चलिए दोस्तों अब हम मसाले में अच्छे से इसको मिला लेंगे इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों, तो गाइस दही से क्या होता है कि ना बहुत ही क्रीमी सब्जी बनती है हमारी, बहुत ही टेस्ट बढ़ के आता है। तो चलिए दोस्तों इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं इसी तरीके से। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही अच्छे से मसाले में मिल चुका है। तो चलिए दोस्तों इसको ना अच्छे से हम दही के साथ मसाले को अच्छे से फिर से हम फ्राई कर लेंगे। सो फ्रेंड्स दही के साथ मसाला हमारा बहुत ही अच्छे से भुन चुका है और एकदम से कोट हो चुका है, एकदम एब्जॉर्ब कर लिया है हमारे मसाले ने दही को। और आप देख सकते हैं तेल भी छोड़ दिया। तो इसी बीच में हमने यहाँ डाल दिए आलू फ्राई करे हुए। डालने के बाद गाइस इसको ना मसाले में अच्छे से मिला लेंगे, ये देखिए इस तरीके से। और गाइस बहुत ही अच्छे से मिल चुका है। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, पानी डालेंगे। तो पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जैसा आप तरी खा सकते हो, पतली या गाढ़ी। तो यहाँ पे मैं करीब पूरा आधा गिलास पानी डालूंगी। डालने के बाद गाइस इसको ना अच्छे से मिला लेंगे, ये देखिए दोस्तों। तो यहाँ डालने के बाद अच्छे से हमने मिला लिया है। तो थोड़ा सा मुझे पानी कम लग रहा है तो थोड़ा पानी मैं और डाल दूंगी, आधा कप करीब। डालने के बाद गाइस अब हम इसको अच्छे से खदके लगने देते हैं। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं खदके बहुत ही अच्छे से लग चुके हैं हमारी सब्जी में, परफेक्ट तरीके से हमारी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पे हम हरी मिर्ची डाल देंगे। तो यहाँ मैंने तीन हरी मिर्ची ले ली है, वो डाल दूंगी। और यहाँ पे हम डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। तो गाइस इससे देखने में भी अच्छी लगेगी सब्जी और खाने में भी टेस्ट बढ़ के आता है। तो अब इसको हम अच्छे से मिला लेंगे स्पैचुला से, ये देखिए दोस्तों। तो फ्रेंड्स सब्जी बनकर हमारी बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुकी है। अब फ्लेम को कर देंगे ऑफ और फटाफट से इसको एक बाउल में हम अच्छे से सर्व कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, गर्मा गर्म हमारी aloo ki sabji बनकर तैयार हो चुकी है, बिल्कुल नए तरीके से और एकदम परफेक्ट बनी है। तो गाइज़ ऊपर से मैंने हरे धनिया की पत्तियाँ फिर से मैंने गार्निश कर दी हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं देखने में कितनी अच्छी लग रही है ना। तो ये देखिए गाइज़, हरी मिर्ची भी एकदम बढ़िया लग रही है। और मैं आपको अभी एक चम्मच से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए आलू उठा के दिखाऊंगी आपको। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट तरीके से बनी है, बहुत ही टेस्टी बनी है। तो गाइज़ एक बार अपने घर में इस तरीके से ट्राई ज़रूर करना। और हरी मिर्ची देखिए मज़ा आ गया ना, देखते ही मन कर रहा होगा आपका खाने खाने में लग जाए। तो जिस जिसकी जीभ पे पानी आ गया होगा ना तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। भाई देखते ही मेरे तो जीभ पे पानी आ गया, सच में बनाते बनाते मन कर रहा था फटाफट से खा ले। तो गाइज़ आप इसको खा सकते हैं, पूरी पराठे किसी से भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। भाई मैं सच बताऊँ ना तो मैं तो इसको रोटी से खाया था, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स आप भी इस तरीके से बनाकर ज़रूर खाइएगा गाइस। घर आए मेहमान को भी आप बना के खिला सकते हैं। अगर आप घर आए मेहमान को खिलाएंगे ना तो उनका मन खुश हो जाएगा और आपसे ना इसकी रेसिपी ज़रूर पूछ के जाएंगे। तो गाइज़ आज की हमारी ये नए तरीके की आलू की रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना भाई, भर भर के लाइक कर देना, बिल्कुल भी कंजूसी मत करना। और गाइज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि हमारी ये नए तरीके की आलू की रेसिपी आपको कैसी लगी। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सके और इन्जॉय ले सके। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच। बड़े हो तो आशीर्वाद दे, ढेर सारा प्यार दे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी में। Bye bye, take care, love you.